जहां सन्युक्त परिवार था तूट रहा है एकल परिवार की अस्थापना होने जा रही या आधनिक्ता की मांग है बहुत ही द्रिस्यात्मक बहुत ही नाट्यात्मक धंग से इन्होंने इन चीजों को उभारा इसलिए उनकी एकांकियां जो है उस समेस्या को छूकर उसे सज जीव बनाने की छमता रखती हैं समेस्याओं को चूती हैं और सजीव बना जेती हैं यहां तक की द्रिश्यात्मक बना देती हैं ब्यंग इनका प्रमुख अस्त्र है जिसे लेकर यह चूप निशाना लगाते हैं अब अगर आप देखें तो अंधेर नगरी उसमें भी यह है कि वहां संकलंत्रे का हलकी वहां अंग्रेजों की चुटकिया ली गई हैं यहां देश सोतंत्र होने जा रहा है या हो चुका है या होने वाला है लेकिन भारतियों की चुटकिया ली जा रही हैं अपनी इनकी सीमाएं हैं दोनों संस्कित पास्चात्य और भारतिय संस वाहे बिभिन प्रकारी की एकांकियों में आप देखेंगे तब पता चलेगा आपको प्रायह अस्क का जीवन संघर्षों का एक जीवित इतिहास है और वह इतिहास कहीं न कहीं उनकी एकांकियों में जलकता है जनता के प्रत सहानबूत यथार्थ को देखने की सुच यह बात अलग है कि रेडियो रूपक या रेडियो नाटक प्रारंब हो चुके थे और आगे जिस तरह से जगदीश चंडर माथूर आते हैं हमारे सामने जगदीश चंडर माथूर कोणारक प्रतिहासिक नाटक है उनका लेकिन प्रसासनिक सेवा में रहते हुए उनके दो इकांग की संग्रह ओ मेरे सपने भोर का तारा प्रकासित हैं अब सवाल यह उठता है कि जगदीश चंडर माथूर खूर्जा से लाहाबाद विश्विद्याले और प्रसासनिक सेवा के तहत अलग-अलग जगहों पर रहते हुए और बाद में आकाश्वानी के महानिदेश पत्क को सुसूबित करते हुए अलग-अलग संदर्भों को ले करके उन्होंने अहतिहाशिक, सामाजिक, पारिवार अनेक प्रकार की एकांग की लिखे उनके एकांग की लेखन को नए अन्दाज में पेस करना रेडियो रूपक के कारन भी हो सकता है या नाटक के कारन भी ह या यह हो सकता है कि उनके पुरवर्ती एकांग की कारों ने जो लिखा है उससे हट करके सामाजिक भारती परिवार ब्यवस्ता को कैसे निरूपित किया जाए यह भी हो सकता है एक नई कला उनमें आई और उस कला के चलते उनकी एक एकांग की रीड की हड़ी को देखा जाए उस समय नारी बिमर्स नहीं था लेकिन फिर भी रीड की हड़ी में उमा के द्वारा जिस तरह से उमा माता पिताद द्वारा आयोजित बिवाह से इनकार करती है और उसका सिर्षक रीड की हड़ी इतना प्रतिकात्मक है कि निश्चित रूप से इस भारती समाज या परिव अधिकार के धुरी औरत है औरत को अपना नेड़े लेने का अधिकार होना चाहिए कहीं ने कहीं अनगूज इसे आप पास्चात्य प्रफाव मालने या पुरवर्ती जो या नवजागन जिसमें नारी और उप्षितों को ध्यान में रखा गया नवजागन की उपज मालने जो भी मालने लेकिन कुल मिला कर देखा जाए तो वे पाखंड को बराबर तोड़ते हैं पाखंड पर बराबर प्रहार करते हैं और उनके सभी एकांग की पात्रों में आप यह चेतना देखेंगे लेकिन उनका जो बिद्रोह है वो बिद्रोह कहीं न कहीं परिवार के शका परात्मक पहलूँ को लेकर चलने वाला है यानि धिरे धिरे उनके एकांकी के पात्र इतने पढ़े लिखे हैं प्रबुद्ध हैं कि एक दूसरे की जो प्रावलम से है समेश्या है उसे अच्छी तरह से समझते हैं मैं समझता हूँ कि जगदीश चेद्रमाथुन ने प्रमु हमारे सामने आते हैं और भारत भूषण अगरवाल रेडियो रूपक चुकि आकासवाणी में रहे बाद में साहिद एकेडमी के मंत्री बने रेडियो रूपक या रेडियो नाटक जिसे आप कहते हैं वहाँ से सुरुवात की उनके कभी और अन्य विधाओं पर बात न करक उनकी जो प्रमुख एकांकी हमारे सामने हैं खाई बढ़ती गई पलायन महा भारत की एक सांच अब आप देखें खाई बढ़ती गई हमने सामनती व्यवस्ता तोड़ी या तोड़ने की पहल की और आधुनिकता की तरफ आए लेकिन आधुनिकता किस के लिए बहुत धिको के लिए जो सरवारा है उसकी क्या हालत है वो आप देख सकते हैं और इस एकांकी के पात्रों के द्वारा खाई बढ़ती गई यानि धनी और गरीब सिक्षित और सिक्षित के बीच का अंतराल बढ़ता गया ये दिखाया गया है पलायन यहां पलायन भारतियता के प्रत भी है सनियुत परिवार के प्रत भी है और अन्य तरफ से हम देख सकते हैं और महा भारत की एक सांज जहां अईतिहाशिक पात्र के द्वारा महा भारत की जो बिडंबना है उसे भी हमारे सामने ब्यक्त करते हैं उसी समय अंधायुग में धर्मीर भारती ने बहुत सारी चीजे हमारे सामने रखी थी मैं अंधायुग की बात यहां नहीं कर रहा हूं लेकिन महा भारत की एक सांज जो कसम कस एकांकी है इनकी भाषा अत्यंतरोचक सतर्क पवरानिक वातावन के अनुकूल और आधुनिक्ता से उतप्रोत है धर्मीर भारती साहित की विविद विधाओं क आवाज का निलाम जिसमें बाजोरिया जैसे पुझीपत मानवी भावनाओं का फायदा उठाते हैं और आवाज का निलाम एकांकी संग्रह एक ऐसा एकांकी है जो बौधिकों को कृत दास की तरह हमारे सामने ले आता है और जो ब्यावशाइक हैं और जो धर्म गुरु हैं उस पर पूरा का पूरा उन्होंने प्रहार किया है प्रतिकात्मक प्रस्तुतिकर्ण उनका काफी सराहनी है मोहन राकेश अंडे के छिलके नाटक के छेतर में हलागि कहानी के छेतर में भी नहोंने काम किया नाटक भी लिखा पन्यास भी लिखे लेकिन एक ही एकांकी इनका अन्डे के छिल्के उस अन्डे के छिल्के में मद्रवर्गी उसमें 5-6 एकांकिया है लेकिन मद्रवर्गी जो भी संगतिया है और जो दिखावापन है बड़ी मार्मिक संभादपुन सैली में इन्होंने ब्यक्द किया और संकलन त्रह का पूरा ख्याल रखा इसी संदर्ण में देखा जाये तो विश्ण प्रभाकर चुकि आदर्शवादी हैं इसलिए उनके प्रमुख एकांकियों में मैं मानव हूं समरेखा विश्ण रेखा तीसरा यादमी सीमा रेखा तूट ये सम में तूटते परिवेश की प्रस्तुतियां दिखा आई गई हैं संसकार और भावना युक्षंध जहां दया पाप है उपचेतना का छल पोड़ा होती बीर पूजा दरिंदा प्रकास और परशाईयां आद एकांकियों में कहीं न कहीं इन्होंने आदर्श को ही अस्थाबित करने की कोशिस की है लेकिन आदर्श और दोनों अलग-अलग हुआ करते हैं संसकार और भावना युक्षंध की उसमें अगर आप देखेंगे आदर्श निश्चित रूप से हमारे लिए आवश्यक हैं लेकिन अगर वह यथार्थ प्रेरित हैं आदर्श और मुख यथार्थ है तो ज्यादा अच्छा है ममता कालि प्रिया के अब तक प्रकासित एकांकी संग्रहों में आत्मा अठनी का नाम है यहां रोना मना है इवंग जान से प्यारे यहां रोना मना है इसमें इस एकांकी में अगर आप देखें तो किस तरह से कालिंदी ससुराल के घूटन पून बातावण में जीवन जीती है नारी म मर्स के बावजूद दस्तक देने के बावजूद आज भी हमारे परिवार और समाज में कहीं न कहीं पुरुस प्रधांता देखने को मिलती है, यह बात अलग है कि कुछ परिवार काफी सोतंत्र भी हैं लेकिन जिस तरह से बैयक्तिक सोतंत्रता मिलनी चाहिए वह सोतंत्रता नहीं मिल पाती है उसके अनेक काणा हैं उस पर मैं नहीं जाना चाहूँगा लेकिन यहां रोना मना है उसमें कालिंदी के चरित्र को आप देख लीजिए या जान से प्यारे डाक्टर कौशिक तमाम खोजबीन करते हैं लेकिन अन्ति में उनका एक स्टेट्मेंट आता है मौद से अधिक कुरूर जीवन है और जीवन से भी कुरूर है मनुष यह यानि मनुष बरबर बनता जा रहा है मनुष पढ़ लिक करके भी अपनी जो मानिवी संबेदना है उसे खो रहा है इसे बहुत ही कलात्मक धंग से संगलन त्रय का निरवाह करते हुए उन्होंने उभारा है ममता कालिया जी अभी भी एकांकी लिख रही है संबव है इससे अच्छी एकांकी और लिख करके आपके सामने आए जीजे हर्जेत एक ऐसे ही एकांकी कार है जिन्होंने बलित वीमर्ष को केन में रखते हुए आखेट नामक एकांकी संग्रफ प्रकासित करवाया है अब सवाल ये है उठता है कि आखेट सिर्शक बहुत सरल है लेकिन करण के कवच कुंडल को इंद्र ध्यानदान में कैसे लेता है और उसके साथ किस तरह से अमानुई पुन बेवहार होता है उस पर प्रकास डाला गया है सब्दर हासमी का एक अपहरन भाई चारे का और उसमें उन्होंने जिस तरह से सामपरदाइक समेश्या को उठा है गली महलो मेत रिशूल कौन बटवाता है अल्ला इस स्वर के नाम पर सेनाय कौन बनवाता है कौन खालिस्तान का नारा लगवाता है बता दो बता दो कि ये ना गर दी गई का अन्य एक आंकी कारों में लक्ष मिन आयनलाल बिनोद रस्टोगी रेउति सरण सर्मा सतेंदर सरद सुरेंदर बरमा चिरंजीत राजी उशक सेना सांती महरोत्रा यों मुद्राराक्षत काफी चर्चित है बिनोद रस्टोगी का एक आंकी काले कव्यश्य गो और मुद्रा राक्षास का एकांकी आला आफसर जो नौकर साही पर है उसे भी हम देख सकते हैं लेकिन जिस तरह से इन प्रमुख एकांकी कारों ने एकांकियां लिखी उस तरह से अभी एकांकी कार दिखाई नहीं पड़ रहे हैं संभव है कि आने वाले समय में तकनिक और उत्तर आधुनिकता को ध्यान में रखते हुए दलित याउन नारी विमर्ष को समेटने वाली एकांकियां लिखी जाएं बस अस्तो संधान और गुजरात इंटिग्वेटर क्लास्रूम सेटलाइट ना माध्यमती जोडती कड़ी एकले संधान